जो कमिंग इंटेक्स हैं अब जैसे हर किसी को पता चाहने डाओ यूवश से में का जो होता है वो एक छूटा इंटेक होता है और बहुत सारे जो यूनिवर्स्टीज हैं वो में इंटेक देते हैं ज्यादा तर उसमें बिजनस कोर्सेस मिल जाते हैं और कुछ और कोर्स बिजनस के भी मिल जाएंगे या बिजनस में आगे ब्रैंचेस आजाती हैं फाइन album, marketing, HR उनके कोर्सिस मिल सकते हैं साइंस के बहुत कम कोर्सिस मिलेंगे ज्यादा तर कोर्सिस मिलेंगे सेप्टेंबर में अगर आपको बहुत अच्छी यूनिवर्सटी अगर बहुत अच्छी है तो आपके वीजा चांसे अच्छे रहते हैं अगर स्टूडेंट का कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा है आई कॉंटेक्ट से बात कर सकता है वीजा ओफिसर से और आपने थोड़ा सा होमवर करना पड़ता है स्टूडेंट को आपने अगर साथ से प्रिपेर करना पड़ता है जो स्टेट्मेंट अपरपोस बहुत अच्छा होना चाहिए अगर आपने जो आपने अपना स्टेट्मेंट अपरपस बहुत अच्छा बनाया है और आपका अगर उनकी तरफ से आईल्स रिक्वार्मेंट या टोफल है वो किया हुआ है GRE, GMAT, अगर कुछ किया हुआ है, बैसे जो average university को वो कुछ भी नहीं चाहिए, लेकिन अगर हम high end university की बात करें, तो उनका अपना eligibility criteria होता है, तो अगर किया हुआ तो आपको scholarship 100% तक भी मिलती है, यह सारा मकसद जो होता है, इतना काम करने का, वो यह है कि बच्चा कितना अच्छ कितनी अच्छी research की है, मैं लग कितना intelligent brain है, जो कि वो country अपने पास बुलाना जाती है, और वो कहते हैं कि कोई बात नहीं हम आपके fees waiver करते हैं, आपको scholarship 100% देते हैं, बहुत सारे cases में देखा गया, even living expenses भी universities ने पे की हैं, तो इतनी बड़ी grants मिलती हैं universities को अच्छे बच्च जा रहे हैं लोग, तो वो student एक अच्छी category का student जो बहुत अच्छे से त्यारी करके जाता है, तो उसका visa reject नहीं होता है, अब मैं every student की अगर बात करती हो, तो every student भी अगर उसमें confidence है, university अच्छी select की होई है, तो उसका visa rejection chances नहीं होते हैं, और कभी भी एक university में ना apply करें, maximum time visa officer आप से ये पूछता है, कि कितनी universities में I-20 आपने apply की है, in how many universities you applied your I-20, तो ये important question होता है, admission process का जो system रहता है, आपके सारे documents आने के बाद, university में जाने के बाद, आपको एक offer letter आता है, जिसमें ये बोला जाता है, इतने financial documents हमें चाहिए है, मानली जीए, अगर बच्चे की waiver हो कह ही है, tuition fees, तो living expenses show करना है, या 50% fee waiver हुई है, तो उसको 50% show करनी है, तो 15 लाग हो सकते हैं, 20-25 लाग, depend करता है, उसको scholarship मिली है या नहीं मिली, लेकिन ये जह नहीं है कि आप कोई बहुत 3 महीने पुराने, 2 महीने पुराने, आप 4 दिन पहले डाल के भी statement दे सकते हो, and आप अ 20 आने के बाद, service fees पे करी जाती, student and exchange visitor, जो कि 350 डालर होती है, उसके बाद, you can take the appointment for visa, तो अब आप ये देखी, जो courses हम prefer करते हैं, US में, always जो सबसे ज़्यादा research हुई अभी तक, कि STEM courses में, science, technology, engineering और math, सबसे ज़्यादा बच्चा, जो 78% student, IT के courses के लिए अपलाई करते हैं, IT में अब cyber security आ गया, data analytics आ गया, and आपका artificial intelligence है, cloud computing है, इस specialized courses होगे, otherwise master in IT, master in information technology, तो अब आपका इसमें, मतलब आप research करो, आप job vacancies देखो जाके, आपको पता चल जाएगा, कितनी ज़्यादा job vacancies है, इसमें post study work permit भी you are getting for three years, USA में, तो अगर आपको, मास्टर्स करने जा रहे हैं, two years की master है, और post study work permit आपको three years का मिल रहा है, तो आपके पास पांच साल का वीजा तो है ही है, उसमें आप अपनी job अच्छी मिलती है, आईटी वाले बच्चों को, अगर आप cyber security की बात करो, या artificial intelligence, पढ़ते पढ़ते ही second या third semester में को job offer आने लगते हैं, जॉब मिल गई, तो student को green card easily मिल जाता है, green card के बाद settlement process है, तो ऐसा मतलब और pay scale जितना US आपको pay कर सकता है, शायदी कोई country IT में आपको pay कर पाए, thank you.